तो दोस्तो हाली में हमने अपने यूट्यूब चैनल को अपक्रेट करने के लिए एक नया माइक बाइ किया है तो दोस्तो हमने ये फिलिप कार्ट पर ओडर कर दिया था तो ये है बोया का M1 वाला माइक दोस्तो तो मुझे ये तकरिवन 580 रुपे में मिला है दोस्तो तो देख सकते हमारे घर पर आज जुगा एकदम नया नया माइक तो इससे अब हमारे वीडियो कॉलिटीज को हम और इंक्रीस करने की कोशिस करेंगे दोस्तो ताकि आपको अच्छे से अच्छा क चान्टेंट मिलते जाए तो इसी बात पर दोस्तो सब्सक्राइब करतेजी मेरे याटीजानल को तो दूस्तो में हुष होशाँथ और आप देख रहे हैं टेक शोशाँथ तो चले जब दोस्तो शूरू कर देते हैं इसमें की अन्बáoक्सिंग और डेखते हैं हमें अंदर क्या-क्या देखने को मिलता है तो देख सकते हैं दोस्तो आपको यहाँ पर फ्रॉंट पर बोया कि प्रॉव rum यहाँ पर ब्रेंडिंग की गई है तो यहाँ पर आपको हर एक चिछ बॉया के बारे में लिखा हुआ दिख जाएगा तो इंग्लिश में और एक लाइन चाइनिज में भी देखेगा और इसके नीचे आपको स्टीकर मिलेगा जोस्तों जो की पुरू करता है कि औरिजिनल है यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं साइड में आपको बोया की ब्रेंडिंग यहाँ साइड पर भी देखने को मिल जाएगी तो इसके लिए दोस्तों पीछे आपको इस मायक से रिलेटर सारे स्पेसिफिकेशन देखने को मिल जाएगे तो ये इस माइक से related सारे specification features यहाँ पर दर्शाता है फिर यहाँ पर हम इंपोर्टर, seller का नाम भी देखने को मिल जाता है और manufacturer का भी दोस्तों तो इसके लोग दोस्तों यह जो sticker है दोस्तों यह प्रूव करता कि यह असली है कि नहीं इससे चेक करके आप पता कर सकते कि यह असली है कि नहीं इसकी website पर जाके या फिर यहीं पर methods को follow करके तो चले दोस्तों हम इसे open कर लेते हैं तो यह उपर से open होता है तो हम इसे खोल लेते हैं दोस्तों तो चले दोस्तों यहाँ पर अंदर हमें एक पाउच देखने को मिल रहा है हमारा मायक इसके अंदर ही होगा इसके लिए दोस्तों चेक कर लेते हैं और क्या क्या हमें देखने को मिलता है तो दोस्तों यहाँ पर हमें दो पेपर देखने को मिल रहे हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तो यह वाला warranty card है तो यह English और Chinese दोनों में लिखा हुआ है इसके लिए दोस्तो हमें एक user manual देखने को मिलता है Boya का user manual तो यह भी देख सकते हैं दोस्तो English और Chinese वाले में आता है तो इससे हम समझ सकते कि हमारे Boya Make One को कैसे यहाँ पर हमें connect करना है क्या क्या होता है तो दोस्तो यह एक imported product है जो की चाइना से मंगाया गया है जहां तक मुझे लग रहा है तो इसके लिए दोस्तो पाउच की quality देखने में बहुत अच्छी लग रही है दोस्तो यहाँ पर पाउच पर भी Boya की branding की गई है तो पाउच देखने में बहुत अच्छा है दोस्तो तो चलिए चेक कर लेते हमारा सारा समान अंदर available है की नहीं है तो इस तरीके से आप पाउच को खोल सकते हैं दोस्तो तो इस तरीके से आप खोल सकते हैं चलिए देखते हैं अंदर क्या क्या है तो इस तरह के से हम बंद करके से कहीं भी लेके जा सकते हैं तो देखें दोस्तो यह रामारा मैन तो देख सकते हैं दोस्तो यह माइक का पुरा आप मैन समान है तो इस पर भी वोया की ब्रेंडिंग है और आप देख सकतें इही है केमरा और नीचे यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं फोन में connect करने के लिए दोस्तों तो देख सकते हैं इसकी वाइर बहुत लंबी है तो तक्रीवर्वन यह च्छे मीटर का वाइर है दोस्तों वाइर की length बहुत साधा दी गई है और यहाँ पर देख सकते हैं इसमें ही वाइस को connect किया जाता है इसे ही वाइस आता है और यह रहा 3.5 एमेक चौक जैक चौकि हम अपने फोन में अराम से लगा सकते हैं और कुछ भी recording कर सकते हैं दोस्तों तो यहाँ पर देख सकते हैं तो यह है powe on or off का वूरा बटन यहाँ पर यहां पर camera mode मोड और यहां पर फोन का remote भी दिया गया है तो इससे हम एपर नीचे करके देख सकते हैं तो झालेए सक्क्राश के जए गया है इसके इलाबा दोस्तों यहाँ तो यहाँ हमें भोया certified से दीजिये तो श्रkelह दिस तो हमें मिलता है हमारे कुछ चोड़े चोड़े ह मिल रहे दोस्तों तो जो शुन ङे ए हैं तो आराम से कहीं भी जाते वक्पे रिकौर्ड कर शेकि या कौह कोई चीज हम रिकॉर्ड करना चाहिए या करना चाल Gregory से हम कनेक कर सकते हैं अपने मिक के साथ बहुत असानी से तो दोस्तो देख सकते हैं इसके लब हमें यहां पर एक बैटरी देखने को मिला है तो दोस्तो इसकी ज़ुरत तब पड़ेगी जब हम यह जो मारम मीके से हम कैमरा से कनिक करेंगे तब हमें बैटरी लगाना होगा नहीं तो दोस्तो हमें इसकी कोई ज़रत नहीं है यह बिना बैटरी के अनाम से रिकॉर्ड कर सकता है हमारे साथे बातों को हर एक चीज हम कर सकते हैं बिना बैटरी के तो दोस्तो आप देख सकते हैं यह सारे वह समान है जो हमें बोया M1 मिक में मिलता है तो तो ओवराल मुझे यह मिक अच्छा लगा दोस्तो तो इसका एक रिविए वीडियो में में देने वाला हूँ और इसे मैं अपने हर एक वीडियो में यूज करूँगा अब जो आप आपको यह में कैसा लगा और आपके इन टापिक्स पर वीडियो दखना पसंद करेंगे